बजाज ऑटो भारतीय बाजार की लोकप्रिय दोपहिया वाहन निर्माता कंपनी है। खास तौर पर कंपनी के पल्सर सीरीज ने ग्राहकों के बीच खूब पसंद किया जाता है। कंपनी लगातार अपनी मोटरसाइकिलों की रेंज को अपडेट कर रही है। इसी कड़ी में बजाज ऑटो ने अब पल्सर एन 160 और N150 के अपडेटेड वर्जन को लॉन्च कर दिया है। 160 सीसी इंजन के साथ यह एक powerful naked street fighter bike है। कंपनी ने 2024 पल्सर N 160 को एक लाख तीस हजार पाँच सौ साठ रुपये एक्स शोरूम की कीमत पर पेश किया है। इसमें आपको तीन कलर ऑप्शन ब्लैक, रेड और ब्लू मिलते हैं। वहीं पल्सर N 150 को एक लाख सत्रह हजार छह सौ सतहत्तर रुपये एक्स शोरूम की कीमत पर उतारा गया है। इसमें दो कलर ऑप्शन ब्लैक और व्हाइट शेड मिलते हैं। नई पल्सर की डिजाइन की बात करें तो यह कुछ कुछ पल्सर N 250 के जैसी ही दिखती है। इसमें आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प, आईब्रो जैसी स्लीक और fast LED daytime running lights मिलती है। नई पल्सर N 160 और N150 में सबसे बड़ा बदलाव इसका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। नई बाइक में आपको एक एलसीडी डिस्प्ले मिलता है। यह इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की भी सुविधा से लैस है। इसमें आपको कई स्मार्टफोन कनेक्टिविटी विकल्प मिलते हैं। अपडेटेड Bajaj Pulsar N 160 और N150 में मिलने वाले एलसीडी कंसोल में आपको कॉल और एसएमएस अलर्ट, फोन बैटरी और सिग्नल इंडिकेटर के साथ स्मार्टफोन कनेक्टिविटी की सुविधा मिलेगी। इंस्ट्रूमेंट कंसोल में नीचे एक वार्निंग मैसेज सेक्शन भी है, जो माइलेज एरर मैसेज और कम ईंधन अलर्ट जैसी जानकारी दिखाएगा। 2024 पल्सर N 160 में आपको एक सौ चौंसठ दशमलव आठ दो CC air oil cooled single cylinder engine मिलता है। यह इंजन 16 पीएस की पावर और चौदह डॉट पैंसठ एनएम का टॉर्क जनरेट करने में सक्षम है। ट्रांसमिशन के लिए इसे पाँच स्पीड गियरबॉक्स के साथ जोड़ा गया है। बाइक के सस्पेंशन की बात करें तो इसके फ्रंट में टेलीस्कोपिक इन्वर्टेड फोर्क्स और रियर में गैस चार्ज मोनोशॉक यूनिट दिया गया है। वहीं ब्रेकिंग के लिए सिंगल चैनल एब्स के साथ दोनों सिरों पर डिस्क ब्रेक मिलते हैं। वहीं दूसरी ओर पल्सर N 150 में आपको एक सौ उनचास दशमलव छह आठ सीसी का इंजन मिलता है, जो चौदह दशमलव तीन बीएचपी का पावर और तेरह दशमलव पाँच एनएम टॉर्क जनरेट करता है। ट्रांसमिशन के लिए इसे पाँच स्पीड गियरबॉक्स के साथ जोड़ा गया है। डॉट अपडेटेड पल्सर N 150 और पल्सर N 160 की बुकिंग शुरू हो गई है और डिलीवरी जल्द ही शुरू होने वाली है। भारती।